आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का प्री बोर्ड एग्जाम में विज्ञान के जितने भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी के आंसर करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो टोटल तीन सेक्शन में क्वेश्चन पूछा गया था, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। तीनों सेक्शन के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे और अच्छे से एक्सप्लेन करके कवर करेंगे, ठीक है। अगर ये पेपर आपके ज़िले में हो चुका है तो आप वीडियो को देखकर ये लगा सकते हो अनुमान कि मेरा नंबर कितना आ सकता है, मैंने कितने क्वेश्चन में कितने सही लिखे हैं, कितने गलत लिखे हैं, या फिर आप इसके द्वारा एनालिसिस कर सकते हो कि फाइनल बोर्ड एग्जाम में किस तरीके से हम लोग आंसर लिख सकते हैं एग्जाम में। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यहाँ पर देखिए सेक्शन ए में टोटल छः क्वेश्चन है, तो इन सभी छः क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, तो पहला क्वेश्चन था अवतल दर्पण के दो उपयोग को लिखे। तो अवतल दर्पण के दो उपयोग क्या होते हैं, पहला कि सोलर कुकर में उसका उपयोग किया जाता है और दूसरा मोटरसाइकिल के हेडलाइट में, ठीक है। मोटरसाइकिल वाला जो हेडलाइट होता है, आगे वाला पार्ट जो होता है जहाँ पर एक बल्ब लगाया जाता है, एक लाइट लगाया जाता है, वहीं पर किया जाता है, इस प्रकार से होता है अंदर में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है, नेत्र की समंजन क्षमता से क्या मतलब है, इसका परिभाषा लिखना है। यहाँ पर देखिए परिभाषा क्या है, अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, समंजन क्षमता कहलाती है। लोग क्या देखे होंगे कि जैसे ही आप घर के बाहर होंगे, धूप में होंगे, ज़्यादा लाइट वाले जगह पर होंगे, अचानक घर के अंदर जाते हो तो आपको एक अंधेरा छा जाता है आंखों के आगे। जो आपका आँख है वो क्या करता है, वहाँ का जो किरण है वो समायोजित करना चाहता है, फोकसित करना चाहता है कम वाले रोशनी की जगह पर देखने के लिए। तो यही जो प्रक्रिया होती है वह अभिनेत्र लेंस की समंजन क्षमता कहलाती है। आगे क्वेश्चन आपका, अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है। जो अम्ल का जलीय विलयन है वो विद्युत का चालन क्यों करता है? सिंपल भाषा में जो अम्ल का जलीय विलयन होता है, यानी कोई ऐसा घोल, पानी का घोल जिसमें अम्ल हो, ठीक है, उसमें क्या होता है, विद्युत प्रवाहित करती है, करंट फ्लो करता है। इसका क्या रीज़न है? तो यहाँ पर आंसर देखिए, अम्ल जल में घुलकर आयनों, धन और ऋण आयन का निर्माण करता है, इसलिए अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है, ठीक है। यहाँ पर समीकरण भी दिया हुआ है, H C L plus H two O, ये एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है और ये आपका जल है। दोनों रिएक्शन करते हैं तो क्या होता है, दो आयन का निर्माण करते हैं, प्लस और माइनस वाला, यानी धनायन और ऋणायन। आगे क्वेश्चन क्या है, संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, एक उदाहरण भी इसका देना है। तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर क्या है, वैसे रासायनिक समीकरण जिसमें अभिकारकों एवं उत्पादों के प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या बराबर होती है उसे संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। यहाँ पर देखिए जो एरो आपको नज़र आ रहा है, इस एरो के पीछे साइड वाले को कहते हैं अभिकारक और इधर वाले को कहते हैं उत्पाद, याद रखिएगा। और इस चिन्ह को कहते हैं, जो आपको एरो नज़र आ रहा है, इसको कहते हैं अभिकारक चिन्ह। दोनों तरफ यानी अभिकारक और उत्पाद दोनों तरफ अगर परमाणुओं की संख्या तत्वों में बराबर हो जाएगी तो इसी को कहते हैं रासायनिक समीकरण का संतुलित होना। अब यहाँ पर देख सकते हो समीकरण में ये हाइड्रोजन का परमाणु कितना हो जाएगा, ये यहाँ पर दो है और ये यहाँ पर दो बैठाकर इसको संतुलित किया गया तो दो दूनी चार यानी हाइड्रोजन का चार आया।
इसी तरह इधर ऑक्सीजन का कितना है, ऑक्सीजन का दो है। अब यहाँ पर देखते हैं दो इधर हाइड्रोजन का, यहाँ पर दो मल्टीप्लाई किया तो दो दूनी यानी हाइड्रोजन का चार आया और ऑक्सीजन भी यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ऑक्सीजन का भी दो आया परमाणु। तो यहाँ पर देखिए दोनों तरफ सेम है आपका परमाणु, तो इसी को कहते हैं संतुलित रासायनिक समीकरण। आगे यहाँ पर देखिए जीवन के लिए कौन से प्रक्रम अनिवार्य है, यानी मनुष्यों के, चाहे कोई भी जीव हो, मनुष्य हो चाहे कोई भी जीव हो, उसको जीने के लिए क्या जरूरी है। पहला तो श्वसन करना जरूरी है, दूसरा पोषण, तीसरा वृद्धि, चौथा गति और पांचवा उत्सर्जन। ये आप लोग याद रखिएगा और इसी तरह आंसर लिख दीजिएगा सटीक जो लिखा हुआ है हूबहू। आगे आपका प्रश्न, अपोहन यानी डायलिसिस किसे कहते हैं। यहाँ पर देखिए आंसर है आपका, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा रक्त में उपस्थित पदार्थों के छोटे अणु छान लिए जाते हैं परंतु प्रोटीन जैसे बड़े अणु नहीं छन पाते हैं, अपोहन यानी डायलिसिस कहलाते हैं। यानी ब्लड में जो छोटे-छोटे अणु होते हैं उन्हें छान लिया जाता है और जो बड़े अणु होते हैं कि प्रोटीन के जो बड़े-बड़े अणु होते हैं उन्हें अलग कर दिया जाता है। इसी प्रक्रिया को ही डायलिसिस कहा जाता है। अब हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट सेक्शन बी के जितने भी क्वेश्चन है, यहाँ पर क्या आपका इंद्रधनुष क्या है, यह कहने का क्या तात्पर्य है कि दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है, कारण बताइए कि विद्युत क्यों विद्युत धारा संचालित करती है, लोहे में जंग लगने के बचाव के लिए दो तरीके क्या है वो बताना है। तो ये सारे क्वेश्चन हम लोग अब करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए एक एक करके। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन हम लोग करते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या था, इंद्रधनुष क्या है, यह किस प्रकार बनता है। समझिए ध्यान से, वर्षा के पश्चात आकाश में जल के सूक्ष्म कणों में दिखाई देने वाला प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है। जब भी वर्षा होता है तो जो वर्षा के कण होते हैं, बूंद होते हैं, वो एक प्राकृतिक स्पेक्ट्रम के भांति काम करता है। यानी स्पेक्ट्रम किसे कहते हैं? स्पेक्ट्रम आप लोग एक प्रिज्म वाला चैप्टर में पढ़ चुके होंगे। इसमें जैसे ही श्वेत किरण प्रवेश करती है तो ये सात रंगों में विक्षेपित होती है। तो इसी प्रकार जल की बूंद भी इसी स्पेक्ट्रम के भांति काम करता है, यहाँ पर आंसर में बोल रहा है। आगे यहाँ पर क्या है, इंद्रधनुष का बनना प्रकाश के परिक्षेपण क्रिया का परिणाम है। यह वायुमंडल में उपस्थित वर्षा की सूक्ष्म बूंदों द्वारा प्रकाश के अपवर्तन या फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन तथा विक्षेपण के संयुक्त प्रभाव के कारण इंद्रधनुष का निर्माण होता है। समझ लीजिए यहाँ पर थोड़ा सा लैंग्वेज अलग है। जैसे प्रकाश की किरणें वर्षा के बूंदों से टकराती है, श्वेत प्रकाश की किरणें टकराने के बाद क्या होता है, यहाँ पर इस प्रकार से अपवर्तित होती है और अपवर्तित होने के बाद यहाँ पर टोटल सात कलरों में ये विक्षेपित होते रहती है इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पर मुड़ गया, फिर यहाँ से निकला प्रकाश की किरणें। तो इसी तरह हर एक बूंदों में अगर इसी तरह प्रक्रिया होगा तो हर एक बूंदों से अलग-अलग कलर के प्रकाश के किरण निकलेंगे और इसी प्रकाश के किरण के निकलने की घटना ही क्या होता है, इंद्रधनुष का निर्माण होता है, जो रंग बिरंगा हमको नजर आता है बादल में। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
यह कहने का क्या तात्पर्य है कि बिंदुओं के बीच यानी दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है? उत्तर है आपका, इसका अर्थ यह है कि किसी धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच एक कूलम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में एक जूल कार्य किया जाता है। यानी एक कूलम आवेश को एक बिंदु से दो बिंदु तक ले जाने में एक जूल अगर कार्य लग रहा है, इसी को ही कहते हैं एक वोल्ट। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्या है आपका, कारण बताइए कि धातु क्यों विद्युत धारा संचालित करती है। विद्युत धारा को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुँचाने के लिए हम लोग धातु का ही क्यों उपयोग करते हैं। यहाँ पर देखिए इसका उत्तर है, धातुओं में विद्युत संचालन के लिए मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, इससे विद्युत धारा के प्रवाह में अल्प प्रतिरोध उत्पन्न होता है। मतलब जो धातु होती है उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन मुक्त अवस्था में ट्रैवल करती है, यानी उसमें इलेक्ट्रॉन स्वतंत्र अवस्था में होती है। उसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन धनायन भी होते हैं और ऋण आयन भी होते हैं, यानी पॉजिटिव चार्ज भी होता है, नेगेटिव चार्ज भी होता है। तो जिसमें ज़्यादा मात्रा में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होंगे, आयन होंगे, उसमें अच्छे से विद्युत धारा ट्रेवल करेगी। इसलिए हम लोग धातुओं को संचालित करते हैं विद्युत धारा को प्रवाहित करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे को जंग से बचाने के लिए दो तरीके बताइए। पहला तरीका है यशद लेपन। यशद लेपन क्या होता है? इस विधि में लोहे की वस्तुओं के ऊपर जिंक की एक परत चढ़ाई जाती है। आप लोग देखे होंगे छत के ऊपर में जो रेलिंग लगी होती है, चमकीले चमकीले स्टील कलर का जो नज़र आता है, वो एक तरह का लोहा होता है, लेकिन उस पर वो पेंट चढ़ाया जाता है किसका? जिंक का। इसी को यशद लेपन कहते हैं। दूसरा क्या है? पेंटिंग करके, यानी प्रक्रिया में लोहे की वस्तुओं पर पेंट किया जाता है, ठीक है। और भी बहुत सारे प्रक्रिया है, ग्रीस लगाकर। तो इस तरीके से यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर आप दे सकते हो। ये प्रश्न क्या है, भोजन के पाचन में लार की क्या भूमिका है? आपको पता होगा कि हमारे मुंह में लार ग्रंथि उत्पन्न होती है और वहीं से भोजन का पचना स्टार्ट होता है, तो इसकी क्या भूमिका है पहले यहाँ पर आंसर को देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको डिटेल से अपनी भाषा में बताऊंगा। मानव के मुख में तीन जोड़ी लाल ग्रंथि होती है, इनमें उत्पन्न होने वाला रस लार कहलाता है। इस रस में पाया जाने वाला एंजाइम टायलिन कहलाता है। यह एंजाइम भोजन में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट को माल्टोज शर्करा में परिवर्तित करता है, जो सरलता से आहार नाल के अन्य भागों में पचित होता है। सीधा और सिंपल तरीके से अगर आपको आंसर लिखना है तो आप इतना लिखिएगा कि भोजन के पाचन में लार की भूमिका यह है कि जैसे ही भोजन हम लोग मुंह में लेते हैं तो मुंह में एक लार ग्रंथि अपने आप स्रावित होने लगती है, जमा होने लगती है, और फिर वह क्या करती है, वह ग्रीसिका से सीधा नीचे आमाशय में चले जाती है और उस लार ग्रंथि में एक टायलिन नामक एंजाइम होता है जो भोजन को पचाने में बहुत ही मुख्य भूमिका निभाती है। भोजन को सरलता से, आहार को छोटे-छोटे सरलतम रूप में बनाने का भी यह मुख्य भूमिका निभाती है लार रस। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आगे क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क की कोई दो कार्य क्या है? पहला कार्य है शरीर की संपूर्ण जैविक क्रियाओं का नियंत्रण एवं समन्वय करना।
दूसरा है शरीर की महत्वपूर्ण क्रियाओं जैसे संतुलन, स्मरण यानी याददाश्त शक्ति एवं ज्ञान इंद्रियों की क्रियाशीलता पर आपको पता है कि हमारे बॉडी में टोटल 10 ज्ञान इंद्रियां हैं, जिनमें से 5 मुख्य है, तो वो सभी ज्ञान इंद्रियों को माइंड के द्वारा ही उसको कंट्रोल किया जाता है। तीसरा कारण क्या लिख सकते हो? तीसरा कारण ये लिख सकते हो कि हम लोग अपने दिमाग से यानी मस्तिष्क से सूचनाओं का हर एक बॉडी के अंग में आदान प्रदान भी किया जाता है, ठीक है। बात है सेक्शन सी में, ठीक है। मैंने आपको अभी सेक्शन ए का क्वेश्चन आंसर करवा दिया जो 2 मार्क्स के थे, सेक्शन बी का भी क्वेश्चन आंसर करवा दिया जो 3 मार्क्स के थे। अब सेक्शन सी के क्वेश्चन आंसर को करेंगे जो 5 नंबर के क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आप यहाँ पर देख सकते हो सेक्शन सी में पहला क्वेश्चन पूछा गया था, उस अवतल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करें जिसकी क्षमता माइनस टू डायोप्टर है, ठीक है। 2.0 लिखा हुआ है तो पॉइंट के बाद जीरो का कोई भी वैल्यू नहीं होता है, आप माइनस दो डायोप्टर बोल सकते हो। डी का मतलब होता है डायोप्टर, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है डायोप्टर, ठीक है। अब यहाँ पर इसके उत्तर को कैसे लिखेंगे, आपको पता है कि लेंस की क्षमता दिया हुआ यानी पी बराबर माइनस टू डायोप्टर। अब हम लोग फार्मूला भी जानते हैं कि लेंस की क्षमता बराबर यानी पी बराबर वन बटा एफ होता है। तो यहाँ पर क्या करना है, हमको एफ निकालना है। तो एफ को क्या करेंगे, इधर भेजेंगे क्योंकि ये बट्टे में है तो इधर आएगा तो ये गुना में हो जाएगा। जैसे यहाँ पर इसको क्या लिख सकते हैं, पी गुने एफ बराबर वन हो जाएगा। उसके बाद फिर हमको पी को इधर नीचे भेज देना है, तो इसके बाद फिर ये वाला स्टेप हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एफ बच गया यहाँ पर और ये पी नीचे चला गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, पी का मान रख देंगे, तो यहाँ पर माइनस टू था तो माइनस टू रख दिए। उसके बाद फिर बराबर, यहाँ पर देखिए इसको सॉल्व कीजिएगा तो दशमलव में माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव आएगा, ठीक है। और ये मीटर में है, क्यों मीटर में है, क्योंकि कभी भी जो लेंस की क्षमता होती है अगर वो दिया है आंसर में तो उसके द्वारा आप फोकस दूरी निकालोगे तो वो हमेशा मीटर में ही निकलेगी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगर ऑप्शन में सेंटीमीटर हो किसी भी क्वेश्चन के तब आप लोग सेंटीमीटर में कन्वर्ट कीजिएगा, अन्यथा आप लोग मीटर में ही रहने देना है, यही सटीक आंसर होता है। तो इसका आंसर आपको पता चल गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, रासायनिक गुणधर्म के आधार पर धातुओं एवं अधातुओं में विभेद करें, यानी अंतर लिखना है रासायनिक गुण क्या है धातुओं और अधातु के बीच में। पहला अंतर क्या है, धातुएं विद्युत धनात्मक होती है, यानी धातुएं विद्युत धनात्मक कहने का मतलब क्या है, धातु जो होती है वह अपने इलेक्ट्रॉन को किसी को दे देती है, ठीक है। लोग क्या करते हैं, अपने इलेक्ट्रॉन को किसी को त्याग कर देते हैं। जैसे यहाँ पर ये Na प्लस लिखा गया है, Ca प्लस लिखा गया है, तो ये प्लस का मतलब ही होता है कि इन्होंने इलेक्ट्रॉन को किसी को दिया। ये जो धातु होते हैं वो दानवीर होते हैं, किसी को इलेक्ट्रॉन हमेशा दे देते हैं क्योंकि अपने बाहरी कक्ष को फुलफिल करना है। अब यहाँ पर देखिए जो अधातुएं होते हैं जस्ट इसके अपोजिट होते हैं, यानी अधातुएं विद्युत ऋणात्मक होती है, यानी ये लोग इलेक्ट्रॉन लेते हैं, इसलिए इनके चार्ज में माइनस लिखा जाता है। यहाँ पर देखिए माइनस लिखा हुआ है, ओ माइनस लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए ये ओ टू माइनस होता है, दो बार माइनस लिखा हुआ है, सी एल माइनस है। तो ये क्या दर्शाता है कि ये इलेक्ट्रॉन लेते हैं और ये इलेक्ट्रॉन देते हैं। दूसरा अंतर क्या है, धातुएं क्षारीय ऑक्साइड बनाती है जो जल में घुलकर क्षार बनाती है। यहाँ पर देखिए ये धातु ऑक्साइड है जो जल के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है, ये ये क्षारीय बना देता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये आपका ये क्षार है, ठीक है।
आधातुएं जो होती है वो अम्लीय ऑक्साइड बनाती है जो जल में घुलकर अम्ल बनाती है। यहाँ पर हमने क्या देखा कि धातुएं जो होती है वो जल के साथ अभिक्रिया करके धातु ऑक्साइड वो क्षार बनाती है, लेकिन यहाँ पर अधातुएं जो होती है अधातु ऑक्साइड वो जल के साथ घुलकर अम्ल बनाती है। यहाँ पर आप रिएक्शन भी देख सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, धातुएं अम्ल से अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस रिलीज करती है या फिर बनाती है। जैसे कि यहाँ पर ये जिंक धातु है, ये क्या करते हैं, लवण यानी H two S O four ये आपका लवण है, इसके साथ अभिक्रिया करके लवण का निर्माण करते हैं, साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस भी बनते हैं जो रिलीज हो जाता है, यानी ये उड़ जाता है। दूसरा यहाँ पर देखिए इधर आधातु में क्या है, आधातुएं अम्ल से अभिक्रिया करके लवण तथा हाइड्रोजन गैस नहीं बनाती है, यानी ये लवण और हाइड्रोजन गैस नहीं बनाते हैं, यहाँ पर अलग प्रक्रिया होती है। जैसे यहाँ पर ये आधातु कार्बन है, ये H two S O four आपका लवण है, इससे अभिक्रिया करके क्या क्या बन रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और एच टू ओ बना रहा है। तो यहाँ पर किसी प्रकार का भी लवण और हाइड्रोजन गैस का निर्माण नहीं हो रहा है। तो ये है अंतर रासायनिक। आगे यहाँ पर देख सकते हो क्या अंतर है, धातुएं क्लोरीन से अभिक्रिया कर वैद्युत संयोजक क्लोराइड बनाती है। रिएक्शन देख लीजिए, ये सोडियम धातु है, क्लोरीन से अभिक्रिया करके NaCl यानी सोडियम क्लोराइड बनाती है। आगे है आधात्विक क्लोरीन से अभिक्रिया कर सहसंयोजक क्लोराइड बनाती है, जैसे यहाँ पर देखिए H two plus C L ये एच सी एल बनाती है। आगे यहाँ पर देखिए क्या अंतर है, कुछ धातुएं हाइड्रोजन से अभिक्रिया कर अस्थायी हाइड्राइड बनाती है, जैसे यहाँ रिएक्शन आपका कैल्शियम प्लस हाइड्रोजन ये क्या बनाते हैं, कैल्शियम हाइड्राइड, ठीक है। तो ये आपका था धातु में। आगे यहाँ पर देखिए आधातु में क्या है, आधातुएं हाइड्रोजन से अभिक्रिया कर अस्थायी हाइड्राइड बनाती है, मतलब ये भी बनाती है H two S sulphur hydride ये बनता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अंतर, ये डिफरेंस मैं आपको बता दे रहा हूँ। हर एग्जाम में जरूर ये धातु के भौतिक गुण या फिर रासायनिक गुण जरूर पूछते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, पाँच नंबर वाले क्वेश्चन में ओम के नियम को लिखें और उसे सत्यापित भी करना है। तो सबसे पहले ओम के नियम को परिभाषित करना है, तो वो क्या है, किसी नियत ताप पर किसी चालक के सिरों के बीच का विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा का समानुपाती होता है। यानी किसी भी चालक के दो सिरों के बीच में जो विभवांतर होता है, ये आपको वोल्ट नज़र आ रहा है, भी विभवांतर है, उसमें प्रवाहित जो धारा होता है यानी आई, ये समानुपाती होता है। अगर हम लोग वोल्टेज को बढ़ा दे रहे हैं तो आपका विद्युत धारा भी बढ़ेगा, इसी को कहते हैं समान अनुपात में या फिर समानुपाती। अब यहाँ पर ये समानुपाती वाला जो साइन है इसको हटाएंगे तो यहाँ पर एक स्थिरांक जुड़ जाएगा जिसको आर बोला जाता है। ये आपका क्या है, नियतांक है, फिक्स है, इसी को बोलते हैं प्रतिरोध। तो आर अगर यहाँ से निकाला जाए फॉर्मूला तो आर बराबर क्या हो जाएगा, V बटा आई। अब यहाँ पर देखिए इसका सत्यापन कैसे करना है, आपको एक डायग्राम बनाना है। डायग्राम आप देख सकते हो इस प्रकार से, इस प्रकार से आप इसका डायग्राम बना सकते हो।
और इस डायग्राम में जो भी चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है वो सारे चीज़ आपको लिखना होगा। आप यहाँ पर सत्यापन वाला आप देख सकते हो, खुद से इसको पढ़कर इसको याद करना होगा हर हाल में। यहाँ पर डायग्राम के नीचे क्या लिखना है, जो भी चीज़ आपके डायग्राम में है, जैसे कि आपने क्या-क्या प्रयोग किया, वोल्ट का प्रयोग किया, एमीटर का प्रयोग किया, बैटरी का प्रयोग किया या फिर सेल का प्रयोग किया, इसमें आपने स्विच कुंजी लगाया, ठीक है। इस प्रकार से आप जो भी चीज़ यहाँ पर ड्रॉ करोगे, खींचोगे, वो सारे चीज़ आप यहाँ पर लिख दोगे। अगर गलत सलत भी लिखोगे कोई दिक्कत नहीं है, लैंग्वेज से कोई मायने नहीं रखेगा, साफ सुथरा लिखना होगा। उसके बाद आप एक ग्राफ बना दीजिएगा। ग्राफ में क्या रहेगा कि एक साइड आप विभवांतर रखना और एक साइड आपका विद्युत धारा रहेगा, और उसके बाद सीधे आपका लाइन से ग्राफ जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम विभवांतर इतना लेते हैं तो विद्युत धारा भी इतना ही आएगा, मतलब बढ़ते जा रहा है विद्युत धारा और विभवांतर दोनों समान अनुपात में, ये बताता है ये ग्राफ। तो इस तरीके से आप इसका सत्यापन कर सकते हो। आगे देखिए 20 नंबर क्वेश्चन क्या है, पोषण को परिभाषित करें, अमीबा में पोषण प्रक्रिया का सचित्र चित्रण भी वर्णन करना है। मतलब चित्र के साथ अमीबा का जो पोषण होता है उसका भी हमें उत्तर लिखना है। यहाँ पर देखिए उत्तर क्या है, जीवधारियों द्वारा पोषण पदार्थों के अंतर्ग्रहण और उपयोग की प्रक्रिया को पोषण कहते हैं। कोई भी जीव अगर पोषण, पोषण क्या होता है, जो चीज़ वो खाता पीता है उसी को ना पोषण कहते हैं। तो वो जो पोषण पदार्थ है उसको अगर अंतर्ग्रहण करता है, अपने बॉडी में अंदर लेता है और उपयोग की प्रक्रिया को, यानी उसका जो उपयोग करता है अपने बॉडी में ले जाने के बाद, ठीक है, चाहे वो प्रोटीन के रूप में हो, चाहे कार्बोहाइड्रेट के रूप में हो, चाहे ऊर्जा के रूप में हो, इसी प्रक्रिया को ही पोषण कहा जाता है। आप समझते हैं कि अमीबा में किस प्रकार से पोषण होता है, चित्र के साथ हम लोग समझेंगे। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, अमीबा अपनी सतह पर उंगलियों जैसे अस्थायी प्रावर्त बनाता है, इन्हें कुटपाद कहते हैं। कुटपाद भोजन को घेर कर एक खाद्य ध्वनि बनाते हैं और स्वयं गायब हो जाते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हो चित्र में, आप अच्छे से डिटेल से पढ़ सकते हो कि किसे कुटपाद बोला गया है, किसे खाद्य ध्वनि बोला गया है, किसे खाद्य रिक्तिका बोला गया है, किसे खाद्यकण बोला गया है। मैं आपको यहाँ पर पढ़कर डिटेल से बता रहा हूँ। दूसरा क्या है, कोशिका द्रव में उपस्थित पाचन एंजाइम रिक्तिका या खाद्य धानी में प्रवेश करते हैं और भोजन को पचाते हैं। खाद्य धानी कोशिका में भ्रमण करती रहती है और बचे हुए भोजन के कण विसरित होकर कोशिका द्रव में मिलने लगते हैं, ठीक है। तीसरा क्या है, रिक्तिका घूमते घूमते कोशिका की सतह से चिपक कर फट जाती है, अब अनपचा भोजन कोशिका से बाहर निकल जाती है। तो इस तरीके से मैंने ये आपको बताया पूरे डिटेल से, आप इसको पढ़ भी सकते हो। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में दिया जाएगा, आप वहां से भी इसको लिख कर नोट्स बनाकर याद कर सकते हो। नेक्स्ट आखिरी जो क्वेश्चन था 5 नंबर वाले क्वेश्चन में, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन में क्या अंतर है। यहाँ पर देखिए एक एक करके मैं आपको अंतर बता रहा हूँ। पहला था कि इसमें नर एवं मादा दोनों भाग लेते हैं। किसमें, लैंगिक जनन में जो नर और मादा जो होते हैं वो दोनों प्रकार के भाग लेते हैं। लेकिन अलैंगिक जनन में क्या होता है, इसमें सिर्फ एक जीव भाग लेते हैं।
लैंगिक में क्या है दूसरा अंतर, इसमें युग्मक का निर्माण होता है जबकि इसमें युग्मक का निर्माण नहीं होता है। तीसरा आपका, इसमें युग्मकों का संलयन होता है जबकि इसमें युग्मकों का संलयन नहीं होता है। चौथा आपका, इसमें निषेचन की प्रक्रिया होती है जबकि इसमें निषेचन की प्रक्रिया नहीं होती है। पांचवा है, इसमें युग्मनज जो होते हैं उसका निर्माण होता है जबकि इसमें युग्मनज का निर्माण नहीं होता है। द्वारा उत्पन्न संतान जो होते हैं वो अपने जनक से अनुवांशिक जो भी उनके गुण होते हैं या उसके रूप से अलग-अलग होते हैं, ठीक है, जबकि इसमें समान होते हैं। आगे यहाँ पर है, यह एक धीमी प्रक्रिया है, मतलब ये जो लैंगिक जनन है वो स्लो होता है, धीरे-धीरे होता है, जबकि अलैंगिक जनन है वह बहुत ही तेजी से होती है, यह तेजी प्रक्रिया से होती है। ये थे आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन प्री बोर्ड में पूछे गए एग्जाम में, ठीक है। ये क्वेश्चन नए पैटर्न के आधार पर है, इसी तरह आपके बोर्ड एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसी को पैटर्न के आधार पर जब तक मॉडल पेपर नहीं जारी होते आप इसको पढ़ सकते हो, इसका रिवीजन कर सकते हो, आपके लिए बहुत ही बेटर होगा। आई होप कि आज का वीडियो ये आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ नए व्यूअर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।